आ जाते हैं sabudana. Sabudana ये मेरे पास मौजूद है और sabudana बनता है, एक फल होता है जैसा कि शकरकंदी होती है। शकरकंदी अगर आपने खाई है तो शकरकंदी अंदर से थोड़ी सी ऑरेंज कलर की होती है, ठीक है, या हर किसी जगह पे थोड़ा ऑफ वाइट कलर की भी होती है। तो ये जो शकरकंदी जैसा फल होता है ये ऊपर से ब्लैक और अंदर से वाइट होता है बिल्कुल, ठीक है, और काफ़ी सख्त फल होता है ये। इसको निकाला जाता है, निकालने ज़मीन के अंदर होता है ये, जैसे कि आलू होता है, जैसे बाकी चीज़ें ज़मीन के अंदर जो बहुत सब्जियां होती हैं, इसी तरह से ये सब्जियां, ये जो है ना सब्ज़ी जो टाइप की चीज़ है, ये ज़मीन के अंदर होती है और ये इसको ज़मीन के से बाहर निकाला जाता है। निकालने के बाद इसको मशीनों में सफाई की जाती है। इसके बाद इसको इसको जो छिलका होता है इसको उतारने के बाद ये वाइट कलर का बचता है। ये बड़े प्रोसेस से गुजरता हुआ इसका दूध बन जाता है वाइट बिल्कुल, यानी कि इसका अर्क निकाल कर दूध बनाया जाता है। दूध बनाने के बाद इसको ड्राई किया जाता है। ड्राई करने के बाद फिर मशीनों से गुजार कर इसको दानेदार बना दिया जाता है और ये पूरी दुनिया में फिर सप्लाई होता है। अफ्रीका की साइड में इसको सबसे ज़्यादा ये इसकी पैदावार है और ये पूरी दुनिया में जो इस्तेमाल होता है, लेकिन इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश वगैरह के अंदर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है sabudana. और इसका जो फ़ायदा है ये आपके जिस्म में एनर्जी देता है। पुराने ज़माने में लोगों को देखा होगा कि मल्टीविटामिन्स या बहुत सारी एनर्जी ड्रिंक टाइप की चीज़ें नहीं होती थी, तो लोग बीमारी के बाद जब उठते थे तो sabudana दूध में पकाकर जो है ना दिया जाता था। तो वो कोई ऐसे नहीं दिया जाता था, उसका कोई मकसद था, इसलिए कि इसके अंदर एनर्जी बहुत होती है, ठीक है जी, लोगों के लिए एनर्जी बहुत होती है। ये इंसान को पुरसुकून करता है, ठीक है। पुरसुकून का मतलब ये कि बेचैनी ख़त्म करता है इंसान के जिस्म के अंदर से, सबसे मेन चीज़ है जो होना चाहिए। और ये बारह महीने इस्तेमाल करना चाहिए। आम बच्चों को दूध दे रहे हैं आप, उसको दलिया बनाकर, जैसे कि हम देते हैं तो दलिए की तरह बनाकर इसको ना दूध के साथ पकाकर दलिया बना लें। दलिया बना के चमचे से बच्चों को जो है ना, छोटे बच्चों को आप अगर देंगे तो उनकी सबसे बेहतरीन चीज़ जो होगी वो ग्रोथ में इजाफ़ा होगा, यानी ग्रो करेंगे वो बच्चे जो है ना, उनकी ग्रोथ जो है ना बहुत ही अच्छी होगी, यानी कि हड्डियाँ मजबूत होंगी, कद बढ़ने में बहुत सपोर्ट होगा, इसलिए कि इसमें बहुत सारे एंजाइम, कैल्शियम और भी बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर मौजूद हैं जो हमारी नशोनुमा के लिए बहुत ज़्यादा, हड्डियों को मजबूत करने के लिए बहुत ज़बरदस्त है। तो अगर बच्चों को, छोटे बच्चों को शुरू से दिया जाए ये मुस्तकिल तौर पर, तो ये बहुत फ़ायदेमंद है। अगर आप भी कभी ज़िंदगी में महसूस कर रहे हैं लेज़ी या थका थका महसूस कर रहे हैं, तो उसको दूध में पकाकर इस्तेमाल करें। आप देखिएगा कि आपको फ़ौरन एनर्जी आपकी बहाल होगी। इसीलिए इसको बीमारी के बाद रिकवरी के लिए दिया जाता था पुराने ज़माने में। आजकल तो लोग भूल गए इसको, शक्कर अपना ये जो साबूदाने को। तो अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं, नेचुरल चीज़ के करीब रहें ताकि आप बीमारी से बच सकें, बहुत सारी मेडिसिन इस्तेमाल करने की ज़रूरत ना पड़े।